Hello student, I Dr. Archana Singh welcomes you all to my educational channel. Today's topic of discussion is prasav paribhasha, prasav kaal and prasav hetu. First we'll see the points of discussion. Prasav paribhasha, definition of the labour, definition of delivery, सामान्य प्रसव काल, प्रसव हेतु and causes of onset of labour. Student, मैंने प्रसूति तंत्र Paper 1 का Part A complete इसका लेक्चर्स अपलोड कर दिया है यूट्यूब पे, जिसका लिंक मैंने यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर किया है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। फर्स्ट प्रसव परिभाषा। तो प्रसव परिभाषा एज सच वर्ड संहिताओं में ऐसे नाम से नहीं आया है उसका डिस्क्रिप्शन, बट जहाँ पे गर्भ विषयक प्रश्न में अग्निवेश ने भगवान आत्रेय से प्रश्न किया है कि प्रसव कैसे होता है, उस पे आचार्य भगवान आत्रेय ने चरक शरीर 6 में इसका वर्णन है, बताया है। स च उपस्थित काले जन्मनि, वह गर्भ जन्म काल उपस्थित होने पे प्रसूति मारुत योगात, प्रसूति मारुत मतलब यहाँ अपान वायु ले सकते हैं, प्रसूति मारुत के योग से परिवृत्ति अवाक सिरा, सिर घूम के निष्क्रामत्य अपत्य पथेन, घूम के नीचे आके अपत्य पथ से, अपत्य मार्ग से बाहर निकल आता है, ऐसा प्रकृति है। अगर वह सिर से ऐसे उसका प्रसव हो रहा है तो वह प्रकृति है। विकृति है पुनरतो अन्यथा, अगर सिर से न हो के और किसी चीज़ से हो रहा है तो प्रसव, तो उसको बोलेंगे वो विकृत प्रसव होता है। परम ततः स्वतंत्र वृत्तिर्भवति, इसके बाद प्रसव जब ये भूमिष्ठ हो गया बालक, प्रसव हो गया, उसके बाद वो स्वतंत्र वृत्ति का हो जाता है, अर्थात श्वास प्रश्वास एंड आहार आदि अपने से करने लगता है। यही हिंदी में यहाँ डिस्क्राइब किया है। Next, definition of the labour. Labour definition के लिए series of event that take place in genital organs in an effort to expel the viable product of conception out of the womb through the vagina into the outer world is called the labour. और जब यही प्रोसेस 37 वीक कंप्लीट होने से पहले स्टार्ट हो जाता है उसको बोलते हैं pre term labour. And delivery definition, labour and delivery में डिफरेंस होता है। तो डिलीवरी का डेफिनेशन होता है एक्सपल्सन या एक्सट्रैक्शन, या तो स्वतः अपने आप निकले, एक्सपेल आउट हो, या एक्सट्रैक्शन मतलब उसको निकाला जाए।
Of a viable fetus out of the womb it is called the delivery. तो डिलीवरी में भी वेजाइनल या एब्डोमिनल, ये वेजाइनल भी हो सकती है, एब्डोमिनल जब सिजेरियन सेक्शन में एब्डोमेन को कट करके फीटस को डिलीवरी कराते हैं। तो delivery it may be without labour as in elective CS, elective caesarean section में विदाउट लेबर की डिलीवरी कराया जाता है। पेशेंट इन लेबर उसको पार्चुरियंट्स बोलते हैं and process of giving birth it is called parturition. Normal labour या इसको बोलते हैं Eutocia. तो कुछ कंडीशंस होते हैं जब वो फुलफिल होता है तो उसको नॉर्मल लेबर बोलते हैं। सो ये क्या है condition? Process of expulsion per vagina, vagina से एक्सपल्सन होना, of a mature fetus, fetus mature होना है, वेजाइना से एक्सपेल आउट होना है, विद वर्टेक्स प्रेजेंटेशन, जब सिर से वर्टेक्स से डिलीवरी वर्टेक्स प्रेजेंटेशन के साथ हो रही है। एंड उसके बाद फॉलोइंग आफ्टर बर्थ, जो placenta membrane and umbilical cord है, फीटस का एक्सपल्सन होने के बाद इन सब का भी एक्सपल्सन हो। And when the condition is spontaneous, मतलब स्वतः अपने आप हो रहा है, अनकॉम्प्लिकेटेड, मदर या फीटस को कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं हो रहा, एंड not delay, मतलब यहाँ पे जो टाइम ड्यूरेशन टाइम लिमिट बताई गई है उसके अंदर में ही हो, अननेसेसरी ज़्यादा डिले नहीं हो रहा है। And any deviation from the normal labour, जो भी ये कंडीशंस बताए गए हैं अगर इसको हट के कोई डेविएशन होके होता है तो उसको बोलते हैं एबनॉर्मल लेबर या Dystocia. सामान्य प्रसव काल, तो आचार्यों ने प्रसव काल के लिए कुछ समय अवधि बताई है, ये सामान्य प्रसव काल है, उसके अलावा जो होता है वो वैकृत प्रसव काल। तो आचार्य चरक ने बताया है अष्टमे मासी तस्मिन एक दिवस अतिक्रांते अपि, आठवें मास के बाद एक भी दिन निकल जाने पे नवम मासम उपादाय, मतलब नवम मास से लेके प्रसव कालमिति आहुर 10 मान मासात, 9 मास से लेके 10 मास तक कभी भी प्रसव होता है ये सामान्य प्रसव है। एतावान प्रसव कालः, इसके बाद जो प्रसव काल होता है वैकारिक मत परम कुक्षावस्थानम गर्भस्य, इसके बाद अगर 10 मास के बाद भी अगर गर्भ गर्भाशय में रह जाता है या उसके बाद प्रसव होता है तो ये वैकृत होता है। तो ये आचार्य के अनुसार सामान्य प्रसव काल का टेबल है। आचार्य चरक और काश्यप ने 9 और 10 मास को सामान्य प्रसव काल बताया। आचार्य हारित ने 10 मास और 11 मास, 10वां और 11वां मास। आचार्य सुश्रुत, वाग्भट, भावप्रकाश एवं योग रत्नाकर, इन्होंने 9 से लेके 12 मास तक ये सामान्य प्रसव काल बताया। और मॉडर्न के अनुसार 9 कैलेंडर मंथ प्लस 7 डेज, या इसको डेज में बोलेंगे 280 डेज, या वीक्स में 40 वीक्स, या 10 लूनर मंथ।
प्रसव हेतु, प्रसव प्रारंभ होने के कारण क्या है, तो इसके लिए आचार्य सुश्रुत ने बताया है कालस्य परिणामेन मुक्तं वृन्ताद्यथा फलम, वृन्ताद्यथा, ये वृन्ताद्यथा फलम प्रपद्यते स्वभावेन न अन्यथा पतितं ध्रुवम। मतलब काल के परिणाम से, काल के प्रभाव से ही जिस प्रकार से वृंत से मुक्त हुआ फल, प्रपद्यते स्वभावेन मतलब स्वभाव से ही वो पतित होता है, न अन्यथा पतितं ध्रुवम, अन्यथा और कोई कारण नहीं है। इसी प्रकार से एवं काल प्रकर्षेण, इसी प्रकार से काल के प्रकर्षण से मुक्तो नाड़ी निबंधनात्, नाड़ी निबंधन से मुक्त हुआ गर्भ, गर्भाशयस्थो यो गर्भो जननाय प्रपद्यते, वो गर्भ जो नाड़ी निबंधन से मुक्त हुआ है काल प्रकर्ष से, वह गर्भ गर्भाशय से मुक्त होकर प्रसव के लिए उद्यत हो जाता है। आचार्य हारित ने बताया है जायते तस्य वैराग्यम गर्भवासास्य कारणात्, अर्थात जो गर्भ है उसका गर्भवास से वैराग्य हो जाता है, इसकी वजह से वो प्रसव के लिए उद्धत हो जाता है। एंड आचार्य भेल ने बताया संपूर्ण गात्रो भवति यदा स रस भावितः, कि रस के द्वारा पोषण होके संपूर्ण गात्र का हो जाना ही ये प्रसव का कारण हो जाता है। तो यहाँ पे पॉइंट्स में देख लेते हैं। प्रसव कारण में नाड़ी निबंधन मुक्ति, काल प्रकर्षण, स्वभाव एंड गर्भवास वैराग्य एंड गर्भ संपूर्णता, ये सारे ये यहाँ पे प्रसव के कारण या प्रसव प्रारंभ होने के कारण हो जाते हैं। Causes of onset of labour, तो causes of onset of precise कोई मैकेनिज्म नहीं है, बट कुछ थियरीज दिया गया है कि ये थियरीज हो सकती है। तो इसमें जो मेन दो है वो mechanical stretch pathway and endocrine theory, ये दो मेन है। तो जो मैकेनिकल स्ट्रेच पाथवे वहाँ पे uterine distension theory, stretch of the lower uterine segment by the presenting part and mechanical stretching of the cervix and stripping of the fetal membranes. And for the endocrine theory में क्या है, Fet-placental endocrinology या फीटोप्लेसेंटल कंट्रीब्यूशन। तो फीटोप्लेसेंटल कंट्रीब्यूशन ये है, फीटोप्लेसेंटल कंट्रीब्यूशन कुछ अननोन फैक्टर्स होते हैं जो ट्रिगरिंग फैक्टर्स होते हैं। तो before onset of labour, labour से पहले ही फीटल का HP axis वो एक्टिवेशन हो जाता है। तो इसमें जो फीटल हाइपोथैलेमस है, यहाँ से CRH increase CRH release and pituitary पे एक्ट करता है वो पिट्यूटरी से ACTH increase ACTH release. ये फीटस के एड्रिनल पे एक्ट करता है जहाँ से कॉर्टिसोल रिलीज एक्स्ट्रा होता है, इंक्रीज कॉर्टिसोल रिलीज होता है जो कि प्लेसेंटा पे एक्ट करता है। एंड प्लेसेंटा से oestrogen, prostaglandins, oxytocins and interleukins, इनके सिक्रेशन जो होते हैं सब इंक्रीज हो जाते हैं। एंड प्रोजेस्ट्रॉन, इसका सिक्रेशन कम हो जाता है, या इसका जो पहले जितना निकल रहा था पूरे प्रेगनेंसी में सपोर्ट करने के लिए जितना प्रोजेस्ट्रॉन चाहिए ज़्यादा, वो धीरे से इसका अब सिक्रेशन कम हो जाता है। ये जो सारे एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन ये सब इंक्रीज, प्रोजेस्ट्रॉन डिक्रीज हुए, एस्ट्रोजन या प्रोस्टाग्लैंडिन इंक्रीज हुए हैं, उनके वन बाय वन फंक्शन देखते हैं क्या है। Estrogen increase release of oxytocin from the maternal pituitary and promote synthesis of receptor of oxytocin in myometrium and decidua. तो एस्ट्रोजन जो है मैटरनल पिट्यूटरी से ऑक्सीटोसिन को भी रिलीज करता है एक्स्ट्रा, एंड जो उसके रिसेप्टर्स हैं उसको भी इंक्रीज करता है। And increase lysosomal disintegration in the amnion cell which increases prostaglandin synthesis and excitability of myometrial cell membrane and increase stimulates synthesis of the myometrial protein actinomyosin through the cyclic AMP। तो इन सब से क्या होता है, ये लेबर प्रोसेस इनिशिएट होता है एंड प्रोजेस्ट्रॉन लेवल फॉल हो जाता है। Prostaglandins, it initiate, prostaglandin initiate and maintain the labour. तो प्रोस्टाग्लैंडिन का मेजर साइट ऑफ प्रोडक्शन है amnion, chorion, decidual cell and myometrium. और जो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस होता है वो ट्रिगर हो जाता है जब एस्ट्रोजन लेवल राइज होता है या ग्लूकोकॉर्टिकोइड्स ज़्यादा होते हैं या mechanical stretching in the late pregnancy, जो स्ट्रेचिंग पाथवे था उसका भी ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं। And due to infection or the vaginal exam and due to the separation या rupture of the membrane, prostaglandin का सिंथेसिस ट्रिगर होता है। नेक्स्ट होता है oxytocin. With onset of the labour there is the increase oxytocin receptor in the uterus and oxytocin synthesis increases in decidua and placenta. मतलब यहाँ पे भी ऑक्सीटोसिन का रिसेप्टर्स एंड ऑक्सीटोसिन सिंथेसिस दोनों ही इंक्रीज हो जाता है ऑनसेट ऑफ लेबर के साथ ही। And it's promotes release of the prostaglandins from the decidua and oxytocin level reaches maximum at the moment of the birth. जब बर्थ का मोमेंट है उस समय इसका मैक्सिमम लेवल होता है। And during the vaginal examination or amniotomy it causes rise in the maternal plasma oxytocin level. तो स्टूडेंट यहाँ पे आपका प्रसव परिभाषा, प्रसव हेतु एंड प्रसव काल एंड उसका modern part, labour definition, causes of labour, ये सब कंप्लीट होता है। If you have any doubt you can message me and please like, share and subscribe. और जो भी इसमें वर्ड्स आए हैं थोड़े डिफ़िकल्ट से, ACTH, CRH, ये सब मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। Thank you.